ओम स्री गनेशा नमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार जिक्स वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 अगस्त गुरुवार के रासी फलक के बारे में की हाँ दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुँश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजेटिव रहने वाला है दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप खरे उतरने का प्रियास करें दोस्तो आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकर्टी और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हितू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अठकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी जो दोस्तो साती सात आज आपके लिए दूर की यात्राइं भी होगी जो आपके लिए अती लाबकारी सिद्ध होगी और उनके दोरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साती सात आपके मान सम्मान में भी वरद्धी होगी मल्टी लेशनल कंपनियों में कार्य करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्व कांच्छाओं के आज पूर्ण होने की संभावना हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती हैं भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा हैं अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल हैं साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके प्रिणावों में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वह महनत कामियाब हो जाएगी साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी एक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भेतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावना उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगरिटिव हो सकता हैं दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेश के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस चेतर के जानकार या विसे सग्यो कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथी साथ आपको अपने करे छित्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश सकता को कि आपके वुरुद आज कोई सअर्य अंत्र हो सकता है अत्वा कोई आपके वुरुद चाल चल सकता है जिसके कारण आपको मानहनी उठानी पड़ सकती है अपना कारेँ आप पूरी एमेंदारी से करें किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिशानी उठानी पड़े जिन दोस्तो ओफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वह आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोरी चुपे नुकसान पहुचाने का भी प्रियास कर सकते हैं जिसके कारण ओफिस में आपकी छवी को नुकसान उठाना पड़ सकता है सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हन देगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके परिणाम सरूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ मदूर संबंद होने की भी संभावना बढ़ सकती है तथा आवश्यक्ता अनुसार हर जगा जीवन साथी का भी शयूग आपको प्राप्त होगा इसलिए जीवन साथी के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए बहतर हो सकता है दोस्तो साथी साथ आपको यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिस्ते अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिस्ते में अडियल रवया मत अपनाईए और हवा के रुक को देखते हुई कोई कारे कीजिए या दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है या दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फलदाई रहेग वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनेको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हां दोस्तो आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिती काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यार्कियों के लिए भी आ करते हैं इसलिए एक नियमित और अच्छी दिन्चरिया का आप पालन करें इसके लिए आप अपने खान पान ध्यान दें और साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आ किसी पीले वस्तर पर इस्थापित कर चंदन और पीले फूलों से उसकी पूजा अर्चना बहुत इस रद्धभाव से करें इसके साथ ही प्रसाद में चने की दाल और गुड चाड़ाएं इसके बाद आप इस प्रसाद को बाटें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शिरहरी जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब विशेष फलो की प्राप्ती होंगी और आपकी समस्त मनोकामने भगवान श्रीहरी विश झाल